तहरीर सिर्फ बालिगान के लिए है भारत में एक रियासत है जिसका नाम केराला है वहाँ एक बहादुर औरत जिसका नाम निंगीली था जिसने हिंदस्तान के पूरे समाज को बदल डाला हिंदस्तान सथियों से जात पात उच नीच के थपेड़ों में रहा है जदीद भारत में आज तक कई रियासतیں इस कीलपेट में थीं जुनूबी हिंदस्तान की कई रियासतें इस जात पात और उच नीच से आजाद नहीं थीं अंधरा परदेश, करनाटक, तम्मल नाडू, केराला, तेलंगाना वगरा में भी अचूतों के साथ जल्म वाउ जियादतियों का सलसला जारी वसारी था 20% लोग जिनका तालुफ द्राविडी नस्थ से है जो अपने आपको उंची जात कहते हैं उसी फिसद चूतों पर हुकुरानी करते रहे हैं और चूत हुलामी की जिन्दगी गुजारते रहे हैं पाकिस्तान में भी मौाशी वाउ समाजी तोर पर कम वबीश ऐसे ही हालात हैं ये गहानी मौजूदा रियास्त केराला से है जहां अंग्रेजों से मौहधे के तहट बरहमनों की बादशाह काइम थी जहां बरहमन नीम खुदमोहतार हुकूमत चलाते थे उस वक्त बरहमनों की गाइम इस रियास्त में उचूत औरतों को अपनी चाहती ढखने की ममानत थी अगर कोई औरत अपनी चाहती ढखती थी तो इससे टेक्स वसूर किया जाता था टेकीस वसूर करने की शरफ कुछ यूं होती थी कि इसको सर बाजार दौबटा हटा कर गमीज से इसकी छातियां बाहर निकाल दी जाती थी और फिर सरकारी एहलकार इन्हें दबा दबा कर नाप तोर करते थे और साथ में जिनसी जियाधती रेफ भी करते थे फिर इस छाती की साइस की मुनासिबत से टेक्स लागो किया जाता था अगर किसी की छाती बड़ी होती थी तो इस पर टेक्स भी ज्यादा लगाया जाता था उचूद औरतों को बाजार में खरीदारी करने, मिल से पानी भरने और फीर वक्रियां चराते वक्त भी चाती को ढखने की अजासत नहीं थी टैक्स के खौफ से तमाम औरतें अपनी चातियां नंगी लेकर घूमती थी नंगीली की जब शादी हुई तो उसने अपनी चातियां ढखना शुरू कर दी सरकारी अहलकारों को जब मालूम हुआ कि नंगीली नामी औरत ऐसा करती है तो वो इसके घर जाप पूचे और इससे टैक्स की मांग की नंगीली ने कहा हर अउरत को अपनी चातियां ढापने का हख है तो सरकारी अहलकारों ने उसे उसके शोहर को खतल करने की धंकी दी मजबूर नंगीली ने कहा मैं आप टैक्स अगले माह से दूंगी इस दौरान नंगीली ने अपने गाउम और रासपास के इलापों की औरतों को बवावत करने के लिए अभारने की कोशिश की मगर इसे नाकामी मिली क्यूंकि कोई भी औरत इसका साथ देने की हिम्मत ना कर सकी एक माह बाद सरकारी अहलकार फिर इस घर के दर्वाजे पर थे नंगीली ने कहा रुके में अंदर से टैक्स लेकर आती हूं पुरा गाउम ये तमाशा देखने इसके घर के बाहर मौजूद था सरकारी अहलकारों ने कहा पहले नाप तोल करने दो के टैक्स कितना बनता है फिर अंदर जाकर टैक्स लेकर आना और इसको जबरदस्ति पकड़कर रिसकी चातियों में हाथ डालना शुरू कर दिया इसके गमीज फाल दी फिर उसे कहा तुम्हारा टैक्स इतना बंदा है जाओ लेकर आओ निंगीली अंदर गई और एक तेजधार चापो से अपनी दोनों चाथियां काट कर अपने हाथ हमें लेकर बाहर आई और जोर से चलाते हुए बोली मेंने अपनी चाथियां काट ले हैं ये लो मगर में ये तजलील बरदाश्त नहीं कर सकती और वहीं बेहुश होकर गिर गई हुकूमती हलकार ये देखकर भाग खड़े हुए इस दोरान निंगीली दम तोर चुकी थी गउंग की औरतों ने खून मिलत पतलाश देखकर भरक उठी और रहस्ता आहस्ता पूरे गउंग में आग फ्यल गई जिसकी वज़से पूरे केरला में बरहमन समाज की बादशाहत के खिलाफ बगावत उखड़ी हुई जब ये खबर अंग्रेजों तक पहुंची तो इन्हों ने बरहमन बादशाही गुप मौत तल कर दिया इस बगावत के दौरान कई हजार उचूत औरतों और उनके खानदान वालों ने इसायों का मजभ इफ्तियार कर लिया हुकूमत अचूतों की बगावत रोकने में नाकाम रही जिसकी वज़से तबदीली मजभ का आमल मसलसल जारी रहा लोग धरधर इसायत को अपनाते रहे और युमाज के राला हिंदूस्तान में एक्सरियत इसायों की है इसके बाद अब मوجودा केराला में तबदीली का आम ये है कि तालीम की सबसे ज्यादा शरह केराला में है जात पात उच नीच का निजाम बिलकुल खतम हो चुका है पूरे भारत में सबसे ज्यादा मेडिकल स्टाफ का तालोग केराला से है जो मुंबई से लेकर दुबई तक हर हस्पताल में मौजूद है एक औरत के पुर्बानी ने पूरे भारत से बरहमन समाज को जड़ से उखार कर रख दिया आज पूरे जुनूबी भारत में सौ साल से कम्यूनिस्ट पार्टियां ही बरसर हिक्तिदार आती है बराए महरबानी इस चैनल को सबकराइब कर दे ताके आपको नई आने वाली वीडियोज मिल सके शुक्रिया